Sorority Row ये 2009 की एक होरर मिश्ट्री मूवी है तो दोस्तों मूवी हिंदी में भी अवेलेबल है इस रिवी में मैं आपको बताऊँगा कि मूवी देखने लायक है या नहीं और इसकी हिंदी डबिंग कैसी है रिवीउ स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही यूनिक मूवीस की रिवीउस में हमेशे आपके लिए लाता रहूँ तो ये कहानी है सोरोरिटी सिस्टर्स की जिनके शरारती प्रैंक की वज़ज़ से एक लड़की की मौत हो जाती है कहानी में आगे एक सिरियल किलर की एंट्री होती है जो एक-एक करके इन सारी सिस्टर्स को फॉलो भी कर रहा है और एक-एक करकें की मौद भी हो रही है अब ये सब क्यों हो रहा है और इसका इस Serial Killer के साथ क्या connection है इसी के बारे में ये movie है तो दोस्तो ऐसी बहुत सारी movies आपने अल्रेडी देख के रखी होगी जैसे कि I Know What You Did Last Summer और Scream तो ये movie ऐसी ही movie से इंस्पायर होके बनी है लेकिन ये उतनी बहतरी नहीं बन पाई है और ये काफी predictable भी थी movie की कुछ-कुछ चीज़े आपको पसंद भी आएंगी लेकिन बहुत सारी चीज़ों से आप निराज भी होंगे characters के performances भी इतने कुछ खास नहीं थे लेकिन फिर भी कुछ-कुछ जगा पर ये tension build-up करने में कामयाब हो पाती है अगर आप horror mystery movies के बहुत ज़्यादा fan है तो शायद ये आपको पसंद आ सकती है लेकिन फिर भी मैं इसे recommend नहीं करूंगा ये एक बहुत ही average movie थी movie की हिंदे डविंग अच्छी थी बहुत दन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई